देखो, जब कभी भी आपको Conversion करना हो कि कभी मिलीलीटर में कैसे चेंज करते हैं, हेक्टोलीटर में कैसे चेंज करते हैं, हेक्टामीटर में कैसे चेंज करते हैं, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। हेक्टामीटर, हेक्टालीटर, डेकालीटर, डेसीलीटर, सब कुछ क्लियर हो जाएगा किसको किसमें कैसे कन्वर्ट करते हैं। देखो एक ट्रिक देखो, केएसडीएम डीसीएम। कल हम देखेंगे मूवी, देख चुके मूवी, ये ट्रिक। यहां लिखा मैंने लीटर मीटर ग्राम, यहां लिखा मैंने लीटर मीटर ग्राम। भाई लिक्विड लीटर में होगा, मीटर लेंथ होगी, ग्राम वजन हो गया। ये समझ लीजिए ये जो के एच डी है ये प्रीफिक्सेस हैं, डीसीएम है ये सफिक्सेस हैं, वो सॉरी ये भी प्रीफिक्सेस हैं, है ना। तो जैसे मान लो बनता है ना kilo, kilo litre, kilometre, kilogram, hectolitre, hectametre, hectogram, decilitre, decimetre, decigram, है ना। तो देखो कैसे है, मैं बताता हूं, बहुत ही अच्छा और जानदार तरीका। इसका मतलब है किलो, इसका मतलब है हेक्टो, हेक्टा, इसका मतलब है डेका, इसका मतलब है डेसी, इसका मतलब है सेंटी, इसका मतलब है मिली। भाई अगर आपसे किसी ने पूछा एक किलो मीटर में कितने डेका मीटर होते हैं, एक किलोमीटर में कितने डेका मीटर होते हैं, ओके, तो क्या करेंगे, किलो पे है ना तो एक, और डेका पे जाना है एक दो, दो जंप किए हैं ना तो हंड्रेड, that's it. आराम से आप पता कर लेंगे, ओके, आराम से पता कर लेंगे। अगर आपसे कोई पूछा जाए, आपसे कोई पूछे कभी एक डेका लीटर में कितने सेंटीलीटर होते हैं, एक डेका लीटर में कितने से, तो डेका से आपको कहां जाना है, सेंटीलीटर पे, तो एक दो तीन जंप किए हैं तो one zero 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 centilitre होते हैं। कल हम देखेंगे मूवी, देख चुके मूवी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा और जानदार तरीका है, ठीक है भाई। चलो अब मैं आपसे एक बात पूछूंगा, आप लोग एक बार बताइएगा। अच्छा, अगर उल्टा चल रहे हैं तो डिवाइड कर देंगे, that's it. अगर मान लो कोई आपसे पूछे कि भाई एक सेंटीमीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, तो सेंटी से डेसी पे जाना है उल्टा, तो बस एक बटा दस, एक जंप, दो जंप होते तो सौ से भाग कर देते, सिंपल सी बात है। अगर आपसे कोई पूछे कि एक लीटर में <clears throat> कितने मिलीलीटर होते हैं, कितने एमएल होते हैं, तो लीटर कहां पे है, ये रहा, तो एक दो तीन, तो बस एक हजार एम एल, एक लीटर में एक हजार एम एल होते हैं।